नमस्कार दोस्तों, एग्रीकल्चर एकेडमी आप Swami Brahmanand ji online centre में आपका स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज कुछ जो upsc में एग्रीकल्चर के क्वेश्चन आए हुए हैं उनको हम सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो ज़्यादा लॉन्ग नहीं होगी, शॉर्ट में ही है और अच्छे कंटेंट के साथ आप पूरी वीडियो को लास्ट तक देखने का प्रयास करें। बहुत ही बहुत ही अच्छी जानकारी देने की कोशिश करूंगा। चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व का सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? वो आपका जो कॉफ़ी उत्पादक राज्य है वो आपका हो जाएगा ब्राज़ील। जो ब्राज़ील में है वहाँ पर सबसे ज़्यादा कॉफ़ी उत्पादक राज्य है, याद रखिएगा। देश है, राज्य है। वह देश जहाँ प्रति गाय प्रति दुग्ध का औसत वार्षिक उत्पादन सर्वाधिक होता है वो है आपका डेनमार्क, याद रखिएगा। यूरोप के देशों में खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भर देश है फ्रांस आपका। जो खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भर, पूर्ण तरीके से आत्मनिर्भर है वो आपका फ्रांस हो जाएगा, याद रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। जो अगला क्वेश्चन दिया गया है आपका कि ब्राज़ील में विशाल कहवा बागानों को कहा जाता है, जिसमें जो ब्राज़ील है, ब्राज़ील में जो विशाल काय कहवा तथा जो कहवा के बागान हैं उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है एजेंडा, वो सॉरी फजेंडा, याद रखिएगा। जो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चाय बागानों के लिए उपयुक्त मिट्टी होती है। जो चाय तथा बागान जहाँ पर चाय की खेती होती है उन बागानों में कौन किस प्रकार की सॉइल पाई जाती है, वो आपकी एसिडिक सॉइल होनी चाहिए, तभी आपका क्या होता है कि चाय की खेती अच्छा प्रोडक्शन मिल सकता है चाय की खेती से, याद रखिएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अम्लीय भूमि, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, मूंगफली प्रमुख फसल है, तो क्या है आपकी? गैम्बिया, याद रखिएगा। जो अगला क्वेश्चन दिया गया है, सब्जी उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है? आपका सब्जी उत्पादन में भारत का स्थान द्वितीय है और करंट में भी सब्जी उत्पादन में भारत का स्थान द्वितीय ही है, याद रखिएगा। और विश्व के प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक देश आपका थाईलैंड है, याद रखिएगा। जो प्राकृतिक रबड़ उत्पादक देश है वो आपका थाईलैंड है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया सर्वाधिक सघन खेती प्रचलित है, वो आपका जो सर्वाधिक सघन खेती प्रचलित है तो आपका डेंसिटी कल्टीवेशन जो आपका जापान में, याद रखिएगा। वहाँ पर क्या है कि बहुत ही सघन खेती की जाती है जापान में, याद रखिएगा। बहुत सी फसलों को उत्पादन किया जाता जाता है। संसार का अगला क्वेश्चन है, संसार का सर्वाधिक चाय निर्यातक देश कौन सा है? जो सब संसार का सबसे चाय निर्यातक देश है आपका वो है आपका श्रीलंका, याद रखिएगा, श्रीलंका है। और चीनी का कटोरा किसको कहा जाता है? याद रखिए जो चीनी का कटोरा है वो आपका क्यूबा को कहा जाता है, याद रखिएगा। तो जो चीनी का कटोरा है आपको क्यूबा को कहा जाता है। वह देश जो अपने कुल निर्यातक से प्राप्त धन का लगभग दो तिहाई चावल के व्यापार से प्राप्त करता है वो आपका हो जाएगा म्यांमार, याद रखिएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है आपका कि विश्व में कुल कहवा उत्पादन के प्रतिशत का दृष्टि से सस्य देश है। वो आपका जो सस्य देश कौन सा है आपका, वो आपका हो जाएगा ब्राजील, याद रखिएगा। शीर्षस्थ देश कौन सा है आपका, ब्राजील। और अगला क्वेश्चन दिया गया है कि विश्व का द्वितीय बृहत्तम कहवा निर्यातक देश है, जो कहवा को निर्यात करता है, वो आपका हो जाएगा आंसर कोलंबिया, याद रखिएगा। धान का उत्पादक सर्वाधिक होता है, तो जो धान का सर्व-, सर्वाधिक उत्पादन होता है, जो फर्स्ट पोजीशन में धान के प्रोडक्शन में, वो आपका चाइना है, याद रखिएगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा चाइना हो जाएगा, याद रखिएगा। और जो प्रति एकड़ कपास उत्पादन उच्चतम वाला देश है वो आपका चीन है, ये भी आपका चीन ही है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व के फल उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? फ-, विश्व के फल उत्पादन में भारत का 15% है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन आता भी है, याद रखिएगा। जो अगला क्वेश्चन दिया गया है आपका, जो अगला क्वेश्चन है आपका, एक मिनट रुकिएगा, हम्म, जेली बनाने में सर्वाधिक उपयुक्त फल होता है आपका अमरूद, याद रखिएगा। जो जेली बनाने में सर्वाधिक उपयुक्त होने वाला फल कौन सा है आपका, अमरूद है, याद रखिएगा। मूंगफली का मूल स्थान कौन सा है आपका, ब्राजील, याद रखिएगा। विश्व में चुकंदर के दो सबसे बड़े उत्पादक देश हैं, फ्रांस एवं रूस। क्या है आपका चुकंदर, और विश्व में जो सबसे बड़ा, ए, उत्पादन होता है वो आपका चुकंदर का उत्पादन होता है, वो आपका फ्रांस तथा इसके बाद रूस का, रूस में चुकंदर का उत्पादन सर्वाधिक होता है, याद रखिएगा। विश्व में कहवा की दो अग्रणी उत्पादक हैं, तो आपका जो कहवा का उत्पादन होता है वो आपका दो अवयव देश कौन से हैं, एक ब्राजील हो गया, एक वियतनाम हो गया, याद रखिएगा। जो सबसे ज़्यादा कहवा का उत्पादन होता है वो आपका ब्राजील और वियतनाम में होता है, याद रखिएगा। जो अगला क्वेश्चन दिया गया है, विश्व में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? वो आपका विश्व में जो गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो आपका ब्राजील हो जाएगा, याद रखिएगा। जो आपका विश्व संसार में गेहूँ के चावल दोनों का अग्रणी उत्पादक देश है आपका चीन हो जाएगा, याद रखिएगा। विश्व का लगभग एक तिहाई प्राकृतिक रबड़ का उत्पादन होता है वो आपका थाईलैंड में, याद रखिएगा। और अगला क्वेश्चन जो दिया गया है, विश्व में प्राकृतिक रबड़ के दो बड़े उत्पादक देश कौन से हैं आपका, तो थाईलैंड हो जाएगा और आपका इंडोनेशिया हो जाएगा, याद रखिएगा। और अगला क्वेश्चन जो दिया गया है आपका, गेहूँ तथा चावल दोनों के संसार का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, वो आपका जो गेहूँ एवं चावल दोनों का संसार में सबसे बड़ा उत्पादक जो देश, देश है आपका, वो आपका वो कंट्री है आपकी चाइना, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व का धान जीन बैंक स्थित है? जो आपका विश्व का धान जीन बैंक स्थित है वो आपका फिलीपींस में, याद रखिएगा, विश्व का धान जीन बैंक, ठीक है, याद रखिएगा, वो कहाँ पर है आपका? फिलीपींस में है, ठीक है। वन लाइनर क्वेश्चन है, आ, बहुत ही इंटरेस्ट बढ़ा है, इंटरेस्ट अगर लग रहा है आपको तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो दिया गया आपका, विश्व का ऊन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? जो आपका ऊन का सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो आपका चाइना है, याद रखिएगा। जो अगला क्वेश्चन दिया गया है आपका, विश्व में लंबे रेशे के कपास का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश है, जो उत्पाद भी करता है और निर्यात भी करता है, वो आपका हो जाएगा यूएसए, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, याद रखिएगा। जो आपका अगला क्वेश्चन दिया गया है, सैक्रोमेंटा सान जुआकिन घाटी जो अमेरिका में अंगूर एवं सिट्रस नींबू वंश फलों के लिए उत्पादक के लिए विख्यात है, वो आपका अवस्थित है, वो हो जाएगा आपका कैलिफोर्निया। कौन सा स्टेट हो जाएगा? कैलिफोर्निया, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो दिया गया आपका कि लद्दाख है और आपका स्थानांतरण कृषि जो, तो याद रखिएगा जो कहवा हो जाएगा आपका, तो कहवा आपका साओ पाउलो पठार में, जूट आपका गंगा डेल्टा, चावल आपका यांगाटीसी मैदान और गेहूं आपका प्रेरी मैदान, याद रखिएगा। ये आपके राइट ही आंसर दिए गए हैं जो मिलान करने के लिए दिया गया है। और जो आपका अगला क्वेश्चन दिया गया है, रबड़ एक मलेशिया में, इसका जो रबड़ का उत्पादन कहाँ पर होता है? सबसे ज़्यादा मलेशिया में होता है। और जो कहवा का उत्पादन है आपका, कहवा जो उत्पादित किया जाता है वो आपका हो जाएगा कोलंबिया में, याद रखिएगा। जो आपका कहवा का उत्पादन होता है सबसे ज़्यादा वो आपका कोलंबिया में होता है। और जो आपका जैतून, तीसरा क्वेश्चन दिया गया है आपका जैतून, जो जैतून का उत्पादन होता है वो आपका सबसे ज़्यादा इटली में होता है, याद रखिएगा। और चौथा क्वेश्चन इसी में दिया गया है मिलान करने के लिए, जो गन्ने का उत्पादन है वो सबसे ज़्यादा मॉरिशस में होता है, याद रखिएगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, जो फिर भी सुमेलित करने के लिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, कोको घाना, याद रखिएगा घाना में सबसे ज़्यादा कोको का उत्पादन होता है। और कहवा का उत्पादन आइवरी कोस्ट में होता है, चाय का उत्पादन केन्या में होता है, गन्ना का उत्पादन दक्षिण अफ्रीका में होता है, जो आपको इस तरीके से सुमेलित करना है, याद रखिएगा। इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही upsc में आते हैं और इनको बहुत ही ध्यानपूर्वक देखिएगा। जो अगला क्वेश्चन दिया गया है आपका, प्राकृतिक रबड़ का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश है, इसके पहले मैंने पढ़ा चुका हूँ, थाईलैंड है आपका, याद रखिएगा। मिश्रित कृषि का अर्थ है, यानी मिश्रित कृषि, कृषि क्या कहलाती है, जहाँ पर मिश्रित कृषि के एक तरीके से हम समझाते हैं आपको कि मिश्रित कृषि क्या कहलाती है, जहाँ पर हम एग्रीकल्चर यानी कृषि करते हैं, फसलों को उत्पादन करते हैं और उसके साथ साथ क्या करते हैं, हम पशुपालन भी करते हैं, तो क्या कहलाती है आपका मिश्रित कृषि कहलाती है, ठीक है। और मिश्रित कृषि तो ये हो गई, और याद रखिएगा। और एक होती मिक्स्ड क्रॉप होती है, तो मिक्स्ड क्रॉप और मिश्रित कृषि में अलग-अलग डिफरेंट है। तो मिक्स्ड क्रॉप जो होती है आपका, वो आपका ये मान लीजिए कि एक फसल है और एक फसल का दो तीन चार फसलों को एक साथ उगाना, तो क्या क्या कहलाता है वो? मिश्रित कृषि, मिक्स्ड क्रॉप कहलाती है, याद रखिएगा, ठीक है, मिश्रित फसल कहलाती है। और ये मिश्रित कृषि है, तो मिश्रित कृषि में क्या आ, जा, आ जाएगा आपका? फसलों उत्पादन के साथ साथ पशु उत्पादन का, पशुपालन भी करना, तो क्या कहलाता है वो आपका? मिश्रित कृषि कहलाता है। मेरी बात को आप समझ पाए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो दिया गया है आपका एल्बिडो से संबंधित है, वापसी की शक्ति। जो एल्बिडो संबंधित है वो क्या है? वापसी की शक्ति। जो वापसी की शक्ति होती है वो एल्बिडो कहलाती है, याद रखिए। नॉर्मन बोरलाग पुरस्कार प्रदान किया जाता है शांति के क्षेत्र में। जो नॉर्मन बोरलाग पुरस्कार प्रदान किया जाता है वो आपका शांति के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है, याद रखिएगा। विश्व में आयोडीन की अग्रणी उत्पादक है वो आपका चिली हो जाएगा, याद रखिएगा। क्या हो जाएगा आपका? चिली। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, भारत का लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्र तीन राज्यों में समाहित है। ये तीन राज्य कौन-कौन से हैं? वो आपका पहला राजस्थान हो गया जो सबसे क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है, इसके बाद मध्य प्रदेश हो गया और थर्ड महाराष्ट्र हो गया। याद रखिएगा जो क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर देखा जाए तो राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से बहुत बड़ा राज्य है और सेकेंड पोजीशन में आपका मध्य प्रदेश आ जाता है और थर्ड पोजीशन में आपका महाराष्ट्र आ जाता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो दिया गया है आपका, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय स्थित है। वो आपका जो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय है आपका लंदन में स्थित है, याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय लंदन में स्थित है। और तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूएनईपी का मुख्यालय स्थित है नैरोबी में, याद रखिएगा। यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ पर है? नैरोबी में है, याद रखिएगा। और अगला जो क्वेश्चन दिया गया है 1992 में, उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था, वो आपका रियो डी जेनेरियो में हुआ था। आपका जो उन्नीस सौ बानवे का शिखर पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था वो आपका रियो डी जेनेरियो में हुआ था, याद रखिएगा। ग्लोब का संप्रति औसत तापमान लगभग 15 डिग्री सेंटीग्रेड है, याद रखिएगा। कालाहारी मरुस्थल अवस्थित, अवस्थित है, यानी जो कालाहारी मरुस्थल है वो कहाँ पर स्थित है? वो बोत्सवाना में स्थित है, याद रखिएगा, बोत्सवाना में स्थित है, याद रखिएगा। धान के लिए समानता प्रयोग होने वाला खरपतवार नाशी कौन सा है? टू फोर डी, याद रखिएगा। टू फोर डी के, टू फोर डी का प्रयोग हम चौड़ी पत्ती वाली जो, ए, वृत्त में चौड़ी पत्ती वाली खरपतवार होते हैं उनके लिए भी प्रयोग करते हैं। और एक चीज़ यहाँ पर बता दूँ जो क्या है कि जो आपका गेहूं में जो मामा लगता है, गेहूं का मामा फैलेरिस माइनर, उसके लिए हम पहले सबसे पहले क्या प्रयोग करते थे? ए, आपका ए, ये मान लीजिए गेहूं के कीटनाश, गेहूं का जो खरपतवार नाशी है उसको हम प्रयोग करते थे आइसोप्रोट्रान के नाम से जानते थे। तो आपका आइसोप्रोट्रान की अब जगह क्या होता है कि अब सल्फोसल्फ्यूरान को प्रयोग करते हैं। जो गेहूं के खरपतवार है, गेहूं का मामा, उसका अब इस समय सल्फोसल्फ्यूरान का प्रयोग करते हैं, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यूपी 308 एक प्रजाति है, वो आपकी गेहूं की प्रजाति है, याद रखिएगा। वह देश जो अफ्रीका के पश्चिमी तट पर स्थित नहीं है वो है आपका बोत्सवाना, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन जो दिया गया है सुमेलित करने के लिए दिया गया है, आपका पहले से ही सुमेलित है, आप उनको हम देखते हैं। जो आपका चाड़ है वो आपका पेट्रोलियम प्रमुख प्राथमिक निर्यात होता है, वो आपका चाड़ का क्या होता है, पेट्रोलियम होता है। नाइजर आपका यूरेनियम, रवांडा आपका कहवा तथा काफ़ी का, बेनिन आपका कपास होता है, याद रखिएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन दिया गया है वो भी सुमेलित करने के लिए दिया गया है आपका। म्यांमार युंगन, यंगून में है, कंबोडिया नापेन में है, वियतनाम हनोई और लाओस वियेन तियेन होता है, याद रखिएगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही। कैसी लगी वीडियो लाइक करके लाइक करें वीडियो को, अगर अच्छी आपको वीडियो लग, लगी है तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बॉक्स में बताएं, कमेंट बॉक्स में कि वीडियो कैसी लगी, और हमें फीडबैक ज़रूर दें कि हम आपको अच्छा से अच्छा मटेरियल उपलब्ध कराने का प्रयास कर सकें। धन्यवाद दोस्तों, और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।